हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट welcome है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं गाजर और मूली के instant achaar की रेसिपी लेके आई हूँ, जो झटपट से बिना धूप के बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए हम देखते हैं ये कैसे बनता है। तो इधर गाजर और मूली को बहुत अच्छे से मैं छील ली हूँ और उसे धुल ली हूँ। धुलने के बाद इसे मैं कॉटन कपड़े से, जो सूती वाला कपड़ा आता है, उससे मैं इसे पोंछ ली हूँ, जिससे कि इसका सारा पानी सूख गया है। आप चाहें तो पंखे के नीचे भी रख के इसका पानी सुखा सकते हैं। अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आप, मैं इसकी कटिंग कैसे कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से जैसा आपको पसंद हो वैसा कर सकते हैं कट। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। इधर मैं फ्रेंच फ्राई की तरह कटिंग कर रही हूँ। इसी तरह मैं गाजर को भी कट कर लूँगी और मैं हरी मिर्च को बस बीच में से कट लगा दूँगी। उसे पूरा आधा आधा अलग अलग नहीं करूँगी, बस हल्का सा बीच में से कट लगाते जाऊँगी। ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बिना धूप के ही, बिना झंझट के ये बन के रेडी हो जाती है। तो इधर सभी सब्जियाँ मैं कट कर ली हूँ, देख सकते हैं आप। चलिए मसाले भी रेडी कर लेते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले पैन में हम वन टेबल स्पून डालेंगे साबुत धनिया। तो इधर मैं डाल दी हूँ साबुत धनिया। वन टेबल स्पून हम डालेंगे सरसों। ये पीली वाले सरसों हैं, अगर आपके पास पीले वाले सरसों नहीं हैं तो आप काले वाले सरसों भी डाल सकती हैं। इसमें हम 20 से 25 दाने डालेंगे काली मिर्च के और वन टी स्पून डालेंगे हम इसमें खड़ा धन, वो जीरा। जीरे की क्वांटिटी हम धनिया से थोड़ा कम रखेंगे। अब इन सभी को हम रोस्ट करेंगे। लो फ्लेम पे ही, बहुत ज़्यादा इसे रोस्ट नहीं करना, बस एक हल्की सी खुशबू आने लगेगी, हम तब तक रोस्ट करेंगे। कुछ देर बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे मेथी दाना। मेथी दाना बहुत कड़वा होता है, इसलिए उसकी क्वांटिटी आप हमेशा कम रखिएगा अचार में। मैं जितना सब्जी है उसी हिसाब से मैं मसाले रेडी कर रही हूँ। अगर आपकी सब्जी ज़्यादा है तो आप मसालों की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे टू टीस्पून के करीब सौंफ और टू टीस्पून के करीब हम डालेंगे अजवाइन। अब इन सभी को मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हम ऑफ करेंगे। हमेशा आप अजवाइन और सौंफ लास्ट में ही डालिएगा। इधर बहुत अच्छे से ये रोस्ट हो चुका है, बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी। अब चलिए इसे ठंडा कर लेते हैं। जब तक हमारे मसाले ठंडे हो रहे हैं तब तक हम ऑयल गरम कर लेते हैं।
ये पंद्रह एम एल है सरसों का तेल। इसे हम बहुत अच्छे से गर्म कर रहे हैं। तो देख सकते हैं इधर बहुत ज़्यादा धुआँ धुआँ आपको दिखता होगा। बस ऐसे ही जब आपका ऑयल हो जाए, जब आपका तेल ऐसे धुआँ देने लगे ना, फिर आप गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए साइड रख दीजिए। दूसरी तरफ़ मसाले भी ठंडे हो गए थे तो इसको भी हम दरदरा पीस लेते हैं। तो इधर दरदरा करके मैं मसाला रख ली हूँ। आगे चलते हैं। तो इधर बहुत अच्छे से ऑयल ठंडा हो गया है, एकदम ठंडा कर लेना है। और मैं एक मूली डाल के दिखा रही हूँ। देख सकते हैं ये ऑयल एकदम ठंडा हो गया है। इसमें हम सभी सब्जियों को डाल देंगे। सारी सब्जियों को डालने के बाद इसमें हम डालेंगे विनेगर, वाइट विनेगर जो अचार में पड़ता है। तीस एम एल हम डाल रहे हैं विनेगर। सब्जियों के हिसाब से इसमें विनेगर पड़ता है। अगर आपकी सब्ज़ी ज़्यादा हो तो विनेगर की और मसालों की क्वांटिटी आप बढ़ा दीजिएगा। वन टेबल स्पून के करीब हम इसमें डाले हैं नमक। अगर नमक आप ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा डाल सकते हैं और कम खाते हो तो आप इससे कम भी डाल सकते हैं। वैसे अचार में थोड़ा नमक ज़्यादा ही जाता है। अब इन सभी को मिक्स करके और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे, गैस जला देंगे और एक से दो मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करेंगे। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है इसे। तो चलिए इसमें फटाफट से हम मसाले भी ऐड कर देते हैं। सबसे पहले हम हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए, इसे कलर बहुत अच्छा आएगा। इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब कश्मीरी लाल मिर्च और जो भी मसाले दरदरे करके हमने रखे हुए थे वो डाल देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे कलौंजी दाना बहुत थोड़ा सा। अब इन सभी को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद से देख सकते हैं आप, थोड़ी ही देर में ये कितने अच्छे से एक दूसरे से मसाला लिपट गया है। तो ये देखने में कितना बढ़िया लग रहा है फ्रेंड्स, खाने में उतना ही टेस्टी ये बनता है। अब ये बन के रेडी हो गया। गैस का फ्लेम हम कर देंगे ऑफ़। ये ऑफ़ कर दिए हैं, इसे नीचे उतार दिए हैं। ठंडा होने के लिए इसे हम रख देंगे। ठंडी का दिन है तो बहुत जल्दी ये ठंडा भी हो जाएगा। ठंडा होने के बाद हम इसे एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें लंबा लंबा कट करके अदरक भी डाल सकते हैं। जैसे आपने मूली और गाजर कट किया है वैसे ही आप अदरक भी कट करके डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें नींबू भी छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाल सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद हम इसे एक बार ऊपर नीचे कर लेंगे, अच्छे से मसाले मिला लेंगे। फिर एयर टाइट कंटेनर में हम इसे भर के रख देंगे। ये दोनों अचार के ही डब्बे हैं, एक है कांच का और एक है प्लास्टिक का।
तो ये बहुत अच्छे से मैं धुल ली हूँ और इसे सुखा ली हूँ। अब मैं इसमें भर दूँगी। आप चाहें तो कांच में भी रख सकते हैं या प्लास्टिक में भी। छः महीने तक ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। छः महीने तक आप ये अचार रख के खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसमें मसाले भी ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं है और तेल भी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सभी को एक एयर टाइट कंटेनर में भरती हूँ। अब मैं इसे ढक्कन लगा के रख दूँगी। और ये सिक्स मंथ तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। तो आपको ये अचार की रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके ही जाइए। आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है friends. Please support my channel.